वेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो मैं चैनल तर्थिस रसिपी, आज हम लोग सूरत की सबसे फेमस स्विट बनाने जा रहे हैं, नाम पता चल गया होगा आपको, जी हां हम लोग बनाने जा रहे हैं घारी, शरगत पुर्नीमा नौरात्री की बाद की पुर्नीमा, मतलब शरगत खाने का, तो आईए बनाते हैं आज घारी, घारी का फिलिंग बनाएंगे, घारी का फिलिंग बनाने के लिए हम लेंगे 600 ग्राम मावा, 600 ग्राम अन्स्विटन मावा लेना है, उसके साथ लेना है 300 ग्राम शुगर का भुरा, शुगर का भुरा और लेना है हमें इलाइची का पावडर, इलाइची को मैंने शुगर के साथ क्रश कर लिया है, थोड़े बहुत ड्राइफ्रूट्स, उसमें लिया है बादम और पिस्ता, जिसे मैंने दरदरा कुट लिया है, और राउंड वन कप जितना बादम और पिस्ता है, उसके साथ लेना है हमें तीन चम्मच बे हम लेंगे मैदा, मैदा लेना है हमें 250 क्राम और उसके उपर कोट करने के लिए लेना है की, घी लेंगे 300 क्राम और देशी घी लेना है हमें, सबसे पहले हम पैन को गरम रखेंगे और उसके अंदर दो चम्मच घी एड़ करेंगे, उसके बाद हम उसमें बेसन और रवा एक साथ रोष्ट करेंगे, हलके आज पे बेसन और रवा को हमें रोष्ट करना है और एकदम आज मिडियम ही रखना है, हलका ही रखना है ताकि हलका ब्राउन होने तक हम आराम से रोष्ट कर सके, नहीं तो बेसन जल जाएगा और रव इक दम ब्राउन कलर का नहीं चाहिए हलका घुलाबी कलर का। इसे हमें रौस्ट करना है एक दम फ्लफी हो जाएगा आपका बेशन और रवा रोस्ट होते है तो समझ लीची आपका बेशन और रवा रोस्ट हो गया है।Now धी हम एड करेंगे मावा क्रम्बल किया हुआ मावा एड करना है हमें और गेश का फ्लेम एकदम ही स्लो रखना है विकाज अगर एकदम हीट रखेंगे हाई फ्लेम रखेंगे तो मावा चल जाएगा एकदम स्लो फ्लेम पे इसे हम रोष्ट करते जाएंगे अच्छे से mix करना है और अच्छे से इसे roast करना है हलकी आज पे around 5 मिनित तक roast करने के बाद मावा में से घी जो है वो release हो जाएगा पैन को छोड़ने लगेगा तो बस अपना मावा roast होके ready है ये sign है मावा का roast होने का तो बस अभी हम gas को turn off करेंगे और पैन को नीचे उतारेंगे इसे मिश्रन को ठंडा होने देंगे तब तक हम बना लेते हैं उसका cover cover बनाने के लिए मैदे में हम दो चमच घी का मौन डालेंगे दो चमच घी का मौन डालने के बाद उसे हम रोटी जैसा आटा गुनना है तो नॉर्मल पानी के साथ इसे हम रोटी जैसा soft आटा लगाएंगे धीरे धीरे इसे गुनना है और soft आटा ही गुनना है नॉर्मल पानी के साथ ही हम यह आटा गुन डेंगे घारी का जो पढ़ है मतलब उसका जो वो पढ़ है उसे हम एकदम ही पतला रखेंगे एकदम ही ट्रांसपरेंट रखेंगे विकोज जब हम मावा और ये जो पढ़ है उसके बीच में मतलब घी और मावा के बीच में पढ़ एकदम ही ट्रांसपरेंट रहना चाहिए तो दिखाई नहीं देना चाहिए एकदम सॉफ्ट आटा लगा के रेडी हो गया है और इसे हम 10 मिनित के लिए रेस्ट देंगे आटा रेस्ट होता है तब तक हम घी का प्रोसेस कर लेता है जो घी हम गारी के उपर कवर करने के लिए लगाएंगे वह वाला घी है यह गी को हम एकदम हीट नहीं करना है खाली मेल्ट करना है स्लोफ आज पे दो मिनित के लिए रखेंगे और गैस पे रखने के बाद ट्रांस्परिंट मतलब जैसे ही लिक्विड होता है बस ऐसे ही हम नीचे उतार लेंगे घी को गैस को टन अफ करेंगे और घी को नीचे उतार लेंगे और उसे हलका सा ठंडा होने देंगे हलका सा ठंडा होने के बाद घी के नीचे हम रखेंगे आइस क्यूब और उसे हलके हातों से फैटते रहेंगे ये फैटने का प्रोसेस इसलिए है क्योंकि हलका हलका घी ठंडा होगा और ठंडा होते होते उसमें थोड़े air bubbles भरेंगे नॉर्मली घारी में जाम खंबड्या का घी यूज किया जाता है जाम कंबड्या का घी दरदरा और दानेदर रहता है वाइट रहता है तो हम नॉर्मल घी यूज करता है विकोज हर जगा जाम कंबड्या घी अवेलेबल नहीं रहता है इसलिए हम नॉर्मल घी यूज करता है हलका सा ठंडा होने की बाद जैसे ही थोड़ा ठीक होने लगे तो उसके अंदर हम अपने हाथों से वह घी को फैटेंगे क्योंकि हमारे हाथों की गर्मी और आइस की थंड़क मिलके ही वह एकदम फ्लफी होगा और उसके अंदर अच्छे से एर भरेगा आप देख सकते हैं एकदम लाइट और वाइट कलर का हो गया है घी और एकदम फ्लफी भी हो गया है तो बस ये घी हमारा रेड़ी है उपर कवर करने के लिए हमारा मावा का मिश्ट्रेंट भी ठंडा हो गया है बस उसके अंदर हम अभी एट करेंगे ड्राइफ्रूट ड्राइफ्रूट को अच्छे से मिक्स करेंगे और इलाइची का पाउडर भी हम उसमें एट कर देते हैं अच्छे से मिक्स करने के बाद धीरे धीरे हमें शुगर पाउडर एट करना है शुगर पाउडर को धीरे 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 हम एट करते जाएंगे और मिश्रेंट को अच्छे से मसलते जाएंगे हम ये बूरा लेते हैं इसके लिए इसमें से पानी नहीं चुटेगा अगर नॉर्मल शुगर का पाउडर लिया तो फ्रेंस शुगर का पानी होगा इसके लिए हमारा जो मिश्रन है वो एकदम पानी वाला हो जाएगा मतलब लिक्विडी हो जाएगा तो ध्यान रखे अब भूरा ही लीजिए और अगर ऐसा लगता है आपको कोई भी स्टेज कि आपका मिश्रन लिक्विडी हो रहा है तो आप उसे ठंडा कर दीजिए और फिर उसमें से गोले बनाएगे गोले बनाने के बाद हम हमारा जो आटा है उसे हम अच्छे से चिकना करेंगे और उसमें से छोटी-छोटी पूरिया बनाएंगे घारी का कवर बनाने के लिए चोटा सा लोई लेके उससे हम एकदम पतली पूरी बेलेंगे हमें एकदम पतली पूरी बेलना है और उसमें हम मतलब सुखा आटा नहीं लेंगे हम ऐसे ही घी या तेल लगा के नीचे चकले पे ऐसे ही हम बेलेंगे हमें सुखा आटा इसमें यूज नहीं करना है हो सके उतनी पतली पूरी बेलिये एकदम ट्रांस्परेंट हो जाए वहां तक ध्यान रखिये और उसके बाद हम आप देख सकते हैं कितना पतला पूरी हमने बनाया है ऐसा ही पतला पूरी बनाना है ताकि घारी में बीच में पढ़ है ऐसा फिल ना हो उसके अंदर हम एक लुआ रखेंगे घारी का फिलिंग जो हमने बनाया था वो और उसे अच्छे से कचोरी की तरह से कवर कर लेंगे एकदम अच्छे से कवर करने के बाद उसे हमें सेल करना है और एक्सेस आटा जो है वो हमें निकाल लेना है हमने घारी का शेप दे दिया है अच्छे से हाथ पे थेपके इसे घारी का शेप देना है और बस ऐसे ही से साइड में रखना है ऐसे ही सारी घारी हम प्रिपार करेंगे और गरम किये हुए घी में फ्राई करेंगे अच्छे से कवर करेंगे देखना है कि कहीं से भी तूटे नहीं गरम किये हुआ घी है उसमें हम अभी घारी को फ्राई करेंगे लेकिन एकदम स्लो आज पे घारी को फ्राई करना है और आप एक चम्मच में रखके ही उसे फ्राई कीजिए, अंदर डालने के समय चम्मच से ही डालिए, अगर ऐसे ही अपने घी में छोड़ दिया घारी तो वो तूट सकता है, और एक दम हलका फ्राई करना है, बहुत ज़ादा फ्राई नहीं करना है, अगर बहुत ज़्यादा फ्राई कर लिया तो उसका कलर चेंज हो जकता है अच्छा से उपर घी डालिए और फिर उसे फ्राई कीजिए बस एक से दो सेकन में ही घारी फ्राई होके रेडी हो जाएगा और उसे ऐसे ही सारी घारी को हम फ्राई करेंगे घारी को हमने फ्राई कर लिया है नॉर्मल रूम टेंपरेचर पर आ गया है उसके बाद हम उसमें घी कवर करेंगे घी कवर करने का प्रोसेस है उसके अंदर घी में डुबाएंगे घी में डुबाएंगे तो फ्रेंट्स एकदम अच्छे से घारी घी को कवर कर लेगी और फिर उसे हम एक प्लेट में जमाते रहेंगे लेकिन अगर आपका घारी थोड़ा भी गरम रहेगा तो उपर का घी मेल्ट होके वापिस प्लेट में आ जाएगा तो आप देख सकते हैं मेरा घारी थोड़ा सा गरम था ताकि मेरा घी जो है वो प्लेट में आ गया है और एक खारी ठंडा हो गया है अभी उसके उपर हम घी चम्मत से लगाएंगे ताकि ठंडी घारी के उपर घी जो है वो एकदम ही चिल्ड हो जाएगा पकड़ लेगा घारी घी को और ऐसे ही हमें सारी घारी प्रिपेर करनी है यह मिश्रिन जो हमने मावा का बनाया था उसमें से अरा दिख सकते हैं घारी चिल्ड थी इसकी वज़े से घी ने एकदम पकड़ लिया है घारी को तो फ्रेंट्स रेडी है हमारी घारी चन्नी पड़वा सेलिब्रेट करने के लिए घारी और भुसू बहुत ही मज़ा आएगा खाने का देखते रहिए मेरा चैनल करतीस रेसिपी किजिए चैनल किजिए सब्सक्राइब किजिए सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर्ड किजिए ताकि ऐसे ही मेरी नई नई वाराइटी आप तक पहुंचती रहें